असलाम वो आलेकुम हमार पास एड्वांस सेर्ड एड्वांस चैप्टर एट इंप्रोपर इंट्राइग्रल में हमने लास्ट वीडियो में लिमेंट कंपेर्जन टैस्ट थेर्म किया था आज हम उससे रिलेटिट बेसिक जेंपल करेंगे जेंपल हमार पास है कि फार एवरी इंट्राइग्रल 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 test किया था तो हम simply सबसे पहले इन पर limit apply करेंगे एक को function को हमने f of x का नाम दे दिया जबकि दूसरे function को हमने gx का तो हम लिखेंगे since हमारे पास limit है x क्योंकि हमारे पास semi open semi close interval है one to post infinity तो means कि हमारे पास जो x है वो approach करेगा infinity को तो हम लिखेंगे limit x approach to infinity f of x over x equal है हमने first integral जो हमारे पास था f of x को हमने नाम दे दिया e power minus x x power p और go x को हमने नाम दे दिया 1 over x square का जब हम इसमें value put करेंगे तो हमारे पास आएगा limit x approach to positive infinity f of x की place पे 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 पूट करेंगे हमारे पास आएगा e power minus x x power p और जब हम go x की place पे इसकी value put करेंगे तो हमारे पास आएगा over 1 over x square जब हम इसे simplify करेंगे तो this implies हमारे पास limit x approach to positive infinity f of x j of x equal है limit x approach to positive infinity e power minus x x power p plus 2 यह हमारे पास हमने simplify किया है हमारे पास आएगा limit limit x approach to positive infinity e power minus x x power p जो इसके denominator में हमारे पास 1 over x square था यह हमारे पास आएगा x power 2 क्योंकि हम हमारे पास base same है तो जब हम power square करेंगे तो next step में हमारे पास आएगा limit x approach to positive infinity e power minus x x power p plus 2 equal है limit x approach to x power p plus 2 over e x equal है 0 अब हम क्योंकि हमारे पास e power minus x था जब हमने इसे denominator में लेके गए तो हमारे पास e power x आ गया अब अगर हम direct इसमें limit apply करेंगे तो हमारे पास undefined answer आएगा तो सबसे पर हम इस पर L optical rule लगाएंगे यानि nominator and denominator का first derivative लेंगे उन्हें simplify करेंगे तो इस तरह हमारे पास answer आजाएगा 0 यानि कि इसकी limit हमारे पास exist करती है और हमारे पास कोई finite answer है अब क्योंकि हमने यह बता है था कि हमारे पास integral converge कर रहा है या नहीं तो हम second हमारा function ही ले लेते हैं जो हमारे पास था यहां प्या हमारे पास 1 & x squared में हमारे था प। में हमारे पास p equally 2 यानि 2 वह greater than 1 है तो आज बाइ पी हमारे पास पी जो हमारे पास integral 1 to 1 to 1 and x squared dx हमारे पास converge कर रहा है तो वाइ लिमन comparison test हम दे गहा था इस एक integral converge कर रहा है तो दूसर भी converge करेगा और एक एंट्र reverse कर तो दूसर भी hats करेगा तो थी इस इंट्र सके स्वावर्बारा कायातर हमारे पास dita करे मेंस कमारे पांस wex भी कर करेगा favorite integral integral 11 पॉस्टीनिटी ард टीक कॉर्इग स्वावर के दो ये थिमारी आज की वीडियो जिसमें हमने basic example of limit comparison test को देखा, उमीद है आपको clear हो गया होगा, next video में फिर में लेंगे, Allah Hafiz